हेलो गाइस, तो स्वागत है आज आपका। आज मैंने नया डिस्ट्रिक्ट उठाया है, आज है हमारी kishtawar की बारी। इससे पहले मैंने रामबन डिस्ट्रिक्ट और पुंछ डिस्ट्रिक्ट पे वीडियो दे दी है आपको। I hope guys आपको मेरे एफर्ट्स पसंद आ रहे होंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं हम अपना kishtawar district. तो बहुत ही खूबसूरत डिस्ट्रिक्ट है गाइस kishtawar का डिस्ट्रिक्ट। आप देख सकते हैं यहाँ मेरे थंबनेल पे कि कितना खूबसूरत है हमारा kishtawar district. तो आइए चलिए पढ़ते हैं पहले kishtawar की हिस्ट्री के बारे में गाइस। तो सबसे पहले आपको स्लाइड पे दिख रहा होगा कि जो हमारा kishtawar district है इसको land of saffron and sapphire बोलते हैं गाइस। तो ये बात आप काफ़ी ध्यान से याद रखेंगे कि जो kishtawar है इसको land of saffron and sapphire बोलते हैं गाइस। यहाँ पे आपको सैफरॉन भी मिलेगा, यहाँ पे आपको सैफायर की माइन भी देखने को मिलेगी। तो kishtawar district को बोला जाता है land of saffron and sapphire guys. तो ये बात आप ध्यान में रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो kishtawar है that is known as land of saffron and sapphire. Kishtwar, the land of saffron and sapphire, is nestled in the lap of beautiful and majestic Chaugan. तो गाइस याद रखेंगे यहाँ पे आपको दिखेगा चौगान ग्राउंड। तो चौगान ग्राउंड आपको देखने को मिलेगा kishtawar में। तो JKSSB सीधे सीधे आपको यहाँ से क्वेश्चन उठा के डालेगी कि चौगान कौन से डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा आपको। तो चौगान ग्राउंड जो है आपको देखने को मिलेगा अपने kishtawar district में गाइस। बहुत ही खूबसूरत डिस्ट्रिक्ट है। तो आगे चलेंगे। Endowed with a high degree of natural beauty, बहुत ज्यादा नेचुरल ब्यूटी देखने को मिलेगी। And crowned with Nagin Shiru peak. तो आपको यहाँ पे दिखेगी नागिन शिरू पीक। तो kishtawar के ऊपर एक पीक है और वो है नागिन शिरू पीक गाइस, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। तो ये क्वेश्चन भी आपको JKSSB यहाँ से डाल सकती है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगी नागिन शिरू पीक गाइस। तो नागिन शिरू पीक आपको ये बताना है कि नागिन शिरू पीक हमें kishtawar district की है गाइस, तो ये याद रखेंगे आप। To its north and mighty river Chenab under its feet, और आपको kishtawar में देखने को मिलेगा अपना चिनाब रिवर। तो kishtawar district जो है उसके फीट में आपको चिनाब रिवर देखने को मिलेगा। Existence of Kishtwar goes back to the period of Mahabharata time. तो अगर kishtawar के एग्जिस्टेंस की बात करें तो ये महाभारता के टाइम पे भी एग्जिस्ट करता था और तब इसका नाम था गाइज लोहित मंडल। तो इससे इंपॉर्टेंट आपके लिए कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि हमने JKSSB में देखा है कि पुराने नाम पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बन रहे हैं। तो कल हमने जैसे रामबन का पुराना नाम नशबंद पढ़ा, उससे पहले पुंछ का पुराना नाम हमने द्रव बिसार पढ़ा, तो आज हमने kishtawar का पुराना नाम भी देख लिया है। तो गाइस kishtawar को महाभारता के टाइम पे लोहित मंडल के नाम से जाना जाता था। ये गाइस बात आप याद रखेंगे। हो सकता है कि JKSSB सीधा सीधा क्वेश्चन आपको डाल दे कि which district is known as Lohit Mandal during Mahabharata time. तो कौन सा डिस्ट्रिक्ट था जिसको लोहित मंडल के नाम से जाना जाता था महाभारता के टाइम पे, तो वो है हमारा kishtawar का डिस्ट्रिक्ट गाइस, याद रखेंगे ये बात आप।
Meaning the land of saffron. और लोहित मंडल का ही मतलब था कि लैंड ऑफ सैफरान। तो लोहित मंडल महाभारत के टाइम पे जाना जाता था और लोहित मंडल का नाम ही मीनिंग जो है वो यही है कि लैंड ऑफ सैफरान गाइस, तो याद रखेंगे। अकॉर्डिंग टू सम हिस्टोरियंस, कुछ हिस्टोरियंस का मानना है it was previously called Kashyapvas guys. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि कुछ हिस्टोरियंस मानते हैं कि इसको कश्यपवास के नाम से भी जाना जाता था, क्योंकि ये प्लेस मानी जाती है कि कश्यप ऋषि से रिलेटेड है, तो इसलिए इसको कुछ हिस्टोरियंस जो है कश्यपवास के नाम से भी जानते हैं गाइस, ये भी आप याद रखेंगे। Kishtwar town has a great historic significance, इसकी बहुत बड़ी हिस्टोरिक सिग्निफिकेंस है। It has remained the capital of erstwhile Kishtwar state up to 1821 AD। तो ये किश्तवाड़ स्टेट की कैपिटल भी रही है 1821 एडी तक, और 1821 एडी में इसको अनेक्स कर देते हैं गुलाब सिंह गाइस। तो याद रखेंगे Jkssb ने ये क्वेश्चन पूछा कि गुलाब सिंह ने किश्तवाड़ को इनेक्स कब किया है, तो किश्तवाड़ को इनेक्स किया था 1821 एडी में गुलाब सिंह ने। तो गाइस ये याद रखेंगे आप। अभी नीचे मैंने दोबारा इसको आपको दिखाना है तो अभी आप इसको सिर्फ याद रखेंगे। Kishtwar is the upland valley in north east corner of Jammu. तो kishtawar आपको एक अपलैंड वैली दिखेगी और ये नॉर्थ ईस्ट है जम्मू से। Lies among the picturesque fold of the great Himalayan range, और आपको यहाँ पे ग्रेट हिमालयन रेंज देखने को मिलेगी। The area is drained by Chenab river, ये मैं बता चुका हूँ आपको, which is flowing from Himachal Pradesh. ये हिमाचल प्रदेश से आता है और हमारे पाडर में जो है एंटर करता है kishtawar district में। Kishtwar district is bounded on north by Kashmir. तो ये याद रखेंगे कि kishtawar district के नॉर्थ में आपको कश्मीर दिखेगा और ज़ंस्कर दिखेगा, साउथ में हमारा डोडा डिस्ट्रिक्ट दिखेगा, ईस्ट में हिमाचल प्रदेश दिखेगा और वेस्ट में अनंतनाग और रामबन डिस्ट्रिक्ट दिखेंगे। तो गाइस आई होप आपको जियोग्राफिकली भी अब kishtawar district के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा। नेक्स्ट है guys, Dachhan, Marwa, Wadwan, Padar, Chatru are major valleys and tourist spots of Kishtwar. ये बहुत सारी वैलीज हैं और टूरिस्ट स्पॉट आपको देखने को मिलेंगे kishtawar में। गाइस kishtawar में अगर आप जाओगे तो ज़बरदस्त नज़ारा आपको देखने को मिल-, मिलेगा kishtawar का, क्योंकि kishtawar एक बहुत ही ज़बरदस्त ब्यूटीफुल सीनरीज आपको देखने को मिलेंगी kishtawar में। kishtawar बहुत ही खूबसूरत इलाका है। Through these valleys, the internationally renowned trans-Himalayan tracks are all leading to Suru, Zanskar and Kish-, Kashmir. तो गाइज यहाँ से आपको सुरू, ज़ंस्कर और कश्मीर का भी बॉर्डर देखने को मिलेगा अपने kishtawar से। नेक्स्ट गाइज ये मैं आपको बता चुका हूँ कि किश-, kishtawar को द लैंड ऑफ सैफरान और सफायर भी बोलते हैं, लेकिन गाइज ये भी याद रखना कि kishtawar को लैंड ऑफ श्राइन्स भी बोलते हैं। Was an independent hilly state during the medieval period. और मेडिवियल पीरियड की बात करें तो ये इंडिपेंडेंट हिली स्टेट थी, लेकिन महाराजा गुलाब सिंह ने इसको, जो कि एक डोगरा रूलर थे, उन्होंने अनेक्स किया था 1821 एडी में। गाइज ये भी मैं आपको बता चुका हूं, तो आप ये काफ़ी अच्छे तरीके से ध्यान रखें, क्योंकि Jkssb ने इस पे क्वेश्चन पूछा हुआ है कि महाराजा गुलाब सिंह ने कब अनेक्स किया था kishtawar district को, तो 1821 एडी में किया था अनेक्स। तो गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए Jkssb पॉइंट ऑफ व्यू से।
Kishtwar was carved out as a district from Doda district. तो ये याद रखेंगे कि kishtawar को जो है वो कार्व किया गया है डोडा डिस्ट्रिक्ट से गाइस। तो पहले डोडा डिस्ट्रिक्ट में रामबन भी होता था और kishtawar भी होता था। तो डोडा एक बहुत बड़ा डिस्ट्रिक्ट था पहले, लेकिन अब kishtawar अलग हो गया, रामबन अलग हो गया और डोडा अलग हो गया। तो ये याद रखेंगे आप। And started functioning as an independent administrative unit in the year 2007, और 2007 से ये एक अलग डिस्ट्रिक्ट बन गया गाइस। ये आप सबको आपको पता होगा, रामबन डिस्ट्रिक्ट और kishtawar district अलग हुए थे डोडा डिस्ट्रिक्ट से 2007 में। Kishtwar town, the headquarters of Kishtwar district, is situated at a distance of 211.5 kilometre from the winter capital of Jammu. तो जम्मू से ये 211.5 किलोमीटर की दूरी पर है guys. Kishtwar is also known as land of Kishat Rishi guys. Very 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 important. ये क्वेश्चन भी आपको JKSSB सीधा सीधा पूछ सकती है कि which place, which district is known as land of Kishat Rishi. तो ये आप याद रखेंगे कि लैंड ऑफ किशत ऋषि जो है वो kishtawar को कहा जाता है, और land of sapphire and saffron भी जो है वो kishtawar को ही कहा जाता है। इसको कश्यप वास के नाम से भी जाना जाता था, क्योंकि ये माना जाता है कि कश्यप ऋषि भी कहीं ना कहीं यहाँ के ही रिलेटेड थे इसी डिस्ट्रिक्ट के। और जो मैंने एक और आपको बताया कि इसको लोहित मंडल के नाम से जाना जाता था महाभारत टाइम पे, क्योंकि लोहित मंडल का नाम भी यही होता है गाइस कि लैंड ऑफ सैफरॉन। तो ये आई होप गाइस आपको ये पुराने नाम अब याद रहेंगे अपने kishtawar district के। तो इसको लैंड ऑफ किशत ऋषि से भी जाना जाता है और land of sapphire and saffron के नाम से भी जाना जाता है। As Kishat Rishi was the sant who lived here and there is mine, a huge mine of sapphire in Padar area and rich cultivation of saffron in Pochal area in Kishtwar district. तो आप गाइज इसको ये क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे किशत ऋषि जो थे वो यहाँ पे रहते थे और यहाँ पे पाडर एरिया में आपको सैफायर की माइन देखने को मिलेगी और सैफरान आपको पोछाल एरिया, आई सॉरी गाइज अगर मैं पोछाल एरिया का नाम गलत ले रहा हूँ तो शायद इसको कुछ और बोलते हो, लेकिन मुझे जो प्रोनाउंस करना आ रहा है मैं वही बोल रहा हूँ, तो अगर मैं गलत नाम ले रहा हूँ तो सॉरी गाइज। तो ये पोछाल एरिया में जो है सैफरान होता है, इसीलिए इसको लैंड ऑफ सैफरान और सफायर भी बोलते हैं और लैंड ऑफ किशत ऋषि से भी इसको जाना जाता है guys. A large ground locally called as Chogan is located in the heart of the town guys. दोबारा ये आ चुका है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि चौगान जो है पूरे बिल्कुल बीचों बीच kishtawar के आपको चौगान ग्राउंड देखने को मिल गया और बहुत ही खूबसूरत ग्राउंड है ये चौगान। तो ये गाइस याद रखेंगे कि चौगान ग्राउंड कहाँ पे है, तो ये आपको देखने को मिलेगा kishtawar में। Kishtwar, Kishtwar is surrounded by the district Anantnag and Doda and also touches the boundaries of state Himachal Pradesh. तो गाइस ये भी याद रखेंगे कि kishtawar को सराउंड किया है अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट ने, डोडा डिस्ट्रिक्ट ने, और ये टच करता है हिमाचल प्रदेश को भी गाइस, ये भी आप याद रखेंगे। Kishtwar is well connected by roads to other places in Jammu and Kashmir. तो kishtawar को रोड से कनेक्ट किया हुआ है जम्मू कश्मीर में and rest of India as several highways and road pass through Kishtwar including N H two four four. तो कौन सा नेशनल हाईवे है kishtawar में गाइस, ये बात आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है कि एन एच टू फोर्टी फोर हमारे kishtawar में है। ये गाइस याद रखेंगे कौन सा नेशनल हाईवे है, एन एच टू फोर्टी फोर। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइस हो जाता है JKSSB point of view से। तो kishtawar में हमें देखने को मिलेगा N H two forty four. Next guys, अब हम करेंगे टूरिस्ट प्लेसेस हमारे kishtawar district. तो सबसे पहले है हमारी श्राइन ऑफ शाह असरार गाइस। तो अभी हमने देखा कि, अ, जेएसए के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ था कि बाबा हैदर ऋषि की श्राइन कहाँ पे है, तो वो अनंतनाग में थी। तो ऐसे ही यहाँ पे kishtawar से नेक्स्ट एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि श्राइन ऑफ शाह असरार कहाँ देखने को मिलेगी, तो ये जो शाह असरार जी की श्राइन है ये आपको kishtawar district में देखने को मिलेगी गाइस। बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे जाते हैं। Shrine of Shah Asrar is situated in south east of Chaugan. तो चौगान ग्राउंड से आपको साउथ ईस्ट की तरफ जाना है, वहां पे आपको देखने को मिलेगी shrine of Shah Asrar. It is highly revered shrine and is one of the prime tourist attraction in Kishtwar. तो गाइज याद रखेंगे आपकी शाह असरार की श्राइन आपको kishtawar में देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है हमारा Kishtwar high altitude national park. ये हमारे यूटी जे एंड के का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है, kishtawar का नेशनल पार्क। और थोड़ा इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। ये 2190 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया पे फैला हुआ है। kishtawar नेशनल पार्क और Kishtwar high altitude national park is one of the major wildlife destination in Jammu and Kashmir. The national park in Kishtwar attracts wildlife lovers which is rich flora and fauna. काफ़ी रिच और फ्लोरा फोना देखने को आपको यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे आपको musk deer, Himalayan brown bear देखने को मिलेगा। और wildlife reserve offers great trekking का भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। और अगर नेशनल पार्क की अगर हम बात करें तो कौन-कौन सी वाइल्ड लाइफ स्पीशीज है गाइस, एक नज़र मारेंगे हम। ब्राउन बेयर देखने को मिलेगा, स्नो लिपर्ड के लिए तो ये फेमस है, Himalayan black bear, musk deer, Indian muntjac, ibex देखने को मिलेगा, मारखोर गोट भी यहाँ आपको देखने को मिलेगी, सीरो देखने को मिलेगा, वाइल्ड बोर देखने को मिलेगा, भराल देखने को मिलेगा, रीजस मैकेक देखने को मिलेगा, हैंगुल और कश्मीरी स्टैग भी आपको देखने को मिलेगा। और कौन-कौन से बर्ड्स हैं गाइस वो भी ध्यान रखेंगे। हिमालयन मोनल, तो हो सकता है JKSSB आपको सीधा यहाँ से पूछते कि हिमालयन मोनल कौन सी वाइल्ड लाइफ, अ, नेशनल पार्क में देखने को मिलेगा, तो वो हमारा Kishtwar high altitude national park. Himalayan snow cock देखने को मिलेगा, कोकलास देखने को मिलेगा, बियर्डेड वल्चर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, हिमालयन स्नो कॉक देखने को मिलेगा। वे-, नेक्स्ट है guys western tragopan Himalayan jungle crow देखने को मिलेगा, griffon vulture, paradise fly catcher भी आपको देखने को मिलेगा, golden oriole, white cheeked bulbul भी आपको देखने को मिलेगा। तो गाइस ये था हमारा high altitude Kishtwar national park. अब है गाइस हमारी मचेल माता, जो कि बहुत ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ पे जाता है। और ये है हमारी मचेल माता, जो कि मचेल माता जो कि हमारे dedicated to goddess Durga guys. तो ये गॉडेस दुर्गा का ही रूप है हमारा। मचेल माता मंदिर is a popular Hindi, Hindu temple in Machail village in Padar Kishtwar. तो ये पाडर में देखने को मिलेगा आपको और बहुत ही फेमस टेम्पल है गाइस ये, बहुत बड़ी यात्रा यहाँ पे जाती है। The temple also known as Machail Mata Sthan is set amidst Beautiful landscape comprising the green rolling hills, glaciers and tributaries of the Chenab river. तो kishtawar में आपको चनाब रिवर ही देखने को मिलेगा। The temple is also known as Chandi Mata shrine. तो गाइज याद रखेंगे इसको चंडी माता श्राइन के नाम से भी जाना जाता है। As goddess Durga is also called Chandi. तो गॉडेस दुर्गा का ही ये रूप है क्योंकि गॉडेस दुर्गा को ही चंडी माता के नाम से भी जाना जाता है। तो चंडी माता की श्राइन आपको देखने को मिलेगी kishtawar में। नेक्स्ट है हमारा चौगान ग्राउंड। गाइस देखिए कितना खूबसूरत ग्राउंड है ये, कितना ज़बरदस्त नज़ारा है हमारे चौगान ग्राउंड का। तो ये kishtawar के बीचों बीच आपको देखने को मिलेगा चौगान ग्राउंड। तो scenic place in Kishtwar is surrounded by chinar, deodar and different kinds of trees and spreads in an area of 165 एकड़ गाइस। तो मुझे अगर मौका मिला तो मैं ज़रूर इस चौगान ग्राउंड में जाना चाहूँगा क्योंकि बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो चौगान ग्राउंड जो है ये kishtawar के बीचों बीच देखने को मिलेगा और इसके आसपास आपको चिनार और दीदार के पेड़ देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है गाइस सिंथन टॉप इन kishtawar. तो सिंथन टॉप की अगर बात करें तो ये है हमारा सिंथन टॉप, काफ़ी खूबसूरत ये एक पास है जो कि कश्मीर को जोड़ता है kishtawar से, ये भी गाइस याद रखेंगे। लोकेटेड बिटवीन साउथ कश्मीर की ब्रिंगी वैली। तो कश्मीर में एक ब्रिंगी वैली है अनंतनाग में जहाँ से ब्रिंगी रिवर गुजरता है, तो उस ब्रिंगी वैली को ये जोड़ता है kishtawar से हमारा Sinthan top. Is a mountain pass which is one of the most popular tourist attraction. काफ़ी टूरिस्ट, टूरिस्ट यहाँ पे आता है गाइस, ये काफ़ी अच्छी टूरिस्ट प्लेस है। At a height of 3800 metre Sinthan top draws many tourist with 360 degree view. यहाँ से आपको 360 डिग्री व्यू दिखेगा, गॉर्जियस व्यू आप both Jammu region and Kashmir region, तो दोनों का यहाँ पे व्यू आपको देखने को मिलेगा। Being covered in snow throughout the year, पूरे साल यहाँ पे आपको बर्फ देखने को मिलेगी। This must see place in Kishtwar attract snow lovers as well. तो स्नो लवर्स को भी यहाँ पे आना चाहिए, काफ़ी अच्छी जगह है। नेक्स्ट है गाइस मुगल मैदान Kishtwar, very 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 important. तो मुगल मैदान कहाँ पे देखने को मिलेगा? Jkssb सीधा क्वेश्चन उठा के आपको डाल देगी और आप हो जाओगे कंफ्यूज अगर आपको पता नहीं होगा। तो मुगल मैदान है हमारे kishtawar में गाइस। थोड़ा बहुत इसके बारे में जानेंगे। Mughal Maidan is about 24 kilometre from Kishtwar. तो kishtawar से 24 किलोमीटर की दूरी पर है हमारा मुगल मैदान। It is the place where Mughals had fought a war against Kishtwar through Sinthan and Singhpora guys, याद रखेंगे। तो यहां से मुगलों ने फाइट की थी, अ, kishtawar के against through Sinthan and Singhpora guys, तो ये याद रखेंगे। तो इसीलिए इसका नाम बन गया है मुगल मैदान, क्योंकि मुगल्स ने यहाँ पे फाइट की थी kishtawar के विरुद्ध through Sinthan and Singhpora guys. तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है गाइस वरवान वैली गाइस, बहुत ही खूबसूरत है ये वरवान वैली। अगर मुझे कहीं मौका मिला अपनी लाइफ में तो मैं वरवान वैली ज़रूर जाना चाहूँगा, क्योंकि इस पिक से लगता है कि बहुत ही खूबसूरत है वरवान वैली। कितने खूबसूरत, कितना ज़बरदस्त मैजेस्टिक नज़ारा है इस वैली का। तो वरवान वैली में वरवान रिवर ही बहता है, तो यहाँ पे अगर मुझे मौका मिला तो ज़रूर जाना चाहूँगा। वरवान वैली बहुत ही खूबसूरत वैली है, तो गाइज याद रखेंगे कि वरवान वैली कहाँ है, ये हमारे kishtawar में है।
नेक्स्ट है guys famous personality of Kishtwar. ये है फेमस पर्सनैलिटी kishtawar के, ये हैं जनाब दरवेश मोहम्मद इशाक साहिब। ये kishtawar की फेमस पर्सनैलिटीज़ में आते हैं। Late Mohammad Ishaq Bazdar son of Anwar Ju Bazdar alias Anwar Chowkidar was one of the most popular Darvesh of J and K state. ये पूरे जे एंड के स्टेट के पॉपुलर दरवेश हैं guys. He was commonly known as Darvesh Ishaq Sahib. तो दरवेश इशाक साहिब जो हैं ये फेमस पर्सनैलिटी है हमारे kishtawar के। His Kashmiri poetry was appreciated by the people and he himself participated in many poetic symposiums organised by the radio TV. तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त पोइट है, कश्मीरी पोइट हैं और ये पूरे जम्मू कश्मीर के दरवेश हैं। इनको दरवेश के नाम से ही जाना जाता था, दरवेश मोहम्मद इशाक साहिब। तो इनके बारे में आप याद रखेंगे, ये हैं हमारे kishtawar की फेमस पर्सनैलिटी। तो गाइस याद रखेंगे दरवेश मोहम्मद इशाक साहिब के बारे में, हो सकता है Jkssb सीधा क्वेश्चन यहाँ से डाल दे। नेक्स्ट है गाइस क्विजिन के बारे में। तो स्टेपल फूड की अगर बात करें kishtawar की तो वो है राइस गाइस। तो राइस है स्टेपल फूड kishtawar का, और ये बहुत सारी वेजिटेबल्स भी खाते हैं। और उनकी फेवरेट डिश की अगर बात करें गाइस तो यहाँ पे खमीरा खाया जाता है। खमीरा और इसको जो है लोकल भाषा में पठोर भी बोलते हैं, और साग भी खाया जाता है यहाँ पे। खमीरा और साग यहाँ पे फेवरेट डिश है kishtawar लोग के लोगों की, और स्टेपल फूड यहाँ का है राइस गाइस। तो ये याद रखेंगे स्टेपल फूड। नेक्स्ट गाइस अगर kishtawar के डैम्स की बात करें तो यहाँ पे दुलहस्ती डैम है, और Jkssb ने मुझे लगता है पचास बार इस क्वेश्चन को पूछ दिया होगा कि दुलहस्ती डैम कहाँ पे है। तो दुलहस्ती डैम है हमारे kishtawar पे, और रिवर कौन सा है जी, चनाब रिवर है, वहाँ पे चनाब ही है। तीन सौ नब्बे मेगावाट इसकी कैपेसिटी। और ये देख लीजिए पिच कितना खूबसूरत हमारा है दुलहस्ती डैम गाइस। तो नेक्स्ट है हमारा पक्कल डुल डैम गाइस। तो ये एक अंडर कंस्ट्रक्शन है अभी, concrete face rock fill dam है, और ये मरुसुदर रिवर पे है गाइस। मरुसुदर रिवर का जो कैचमेंट एरिया है वो फैन शेप्ड है। तो ये गाइस याद रखेंगे, ये Jkssb ने क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कौन सा ऐसा रिवर है जिसका जो कैचमेंट एरिया है वो फैन शेप लाइक है, तो वो मरुसुदर रिवर है। और Marusudar river is the tributary of Chenab river guys. तो ये सबसे बड़ी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है हमारे चनाब रिवर की, ये गाइस याद रखेंगे आप, मरुसुदर रिवर। तो मरुसुदर रिवर के ऊपर बनाया जा रहा है पक्कल डुल डैम जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है गाइस, तो ये याद रखेंगे आप। नेक्स्ट है गाइस रिवर्स। तो kishtawar में कौन कौन से रिवर्स हैं, तो national park encompasses the catchment of Kyar, Nath और कबीर नाला। ये तीन नाले आपको देखने को मिलेंगे हमारे kishtawar नेशनल पार्क के आसपास, और all of which drain south west into Marwa river. और ये सारे नालाज जो हैं सीधे जाते हैं मारवा रिवर में, और मारवा रिवर को ही मरुसुदर रिवर के नाम से जाना जाता है गाइस। और यही रिवर फिर ज्वाइन करता है चनाब रिवर को गाइस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है मरुसुदर रिवर, क्योंकि ये बिगेस्ट राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हमारे चनाब रिवर की, और इस पर क्वेश्चन आ सकता है कि मरुसुदर रिवर कौन सी जगह पे ज्वाइन करती है चनाब रिवर। तो गाइज याद रखेंगे कि जो मरुसुदर रिवर है वो चनाब रिवर को ज्वाइन करती है kishtawar टाउन के बिलो एक बंदरकूट विलेज है, वहां पे जाके ये ज्वाइन करती है चनाब रिवर को। तो इसी के साथ गाइज।
I hope आपको ये लेक्चर मेरा अच्छा लगा होगा। लेक्चर ख़त्म हो चुका है और ये था हमारा kishtawar district. मैंने अपने से पूरी कोशिश की है, जो भी कंटेंट मुझे मिला, जो भी हिस्ट्री मुझे मिली, मैंने वो हिस्ट्री पढ़ाने की कोशिश की, आपके सामने लाने की कोशिश की। और अगर आपको मेरे एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं गाइस तो प्लीज़ इसको शेयर करना, लाइक करना और कमेंट करना ना भूलें, ताकि ये मेरा जो एफर्ट है ये सब लोगों तक पहुंच सके। और कोई भी क्वेश्चन अगर jkssb किसी डिस्ट्रिक्ट से उठाए तो बच्चे उसको करने में कामयाब हों। तो यही मेरा पर्पस है इस वीडियो को बनाने का। तो जितना हो सके उतना इसको शेयर करें। तो क्विक रीकैप गाइस एक करेंगे हम कि जल्दी से एक बार इसको रिवाइज कर लेंगे। तो सबसे पहले kishtawar को लैंड ऑफ सैफरॉन और सफायर बोला जाता है, ये बात आप याद रखेंगे, हो सकता है क्वेश्चन पूछा जाए। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से ये निकल सकता है कि चौगान ग्राउंड जो है कहाँ पे है, तो चौगान ग्राउंड kishtawar में है। नेक्स्ट गाइज अगर बात करें तो यहाँ पे कौन सा रिवर है kishtawar district में, ये क्वेश्चन आ सकता है। तो चनाब रिवर आपको, चनाब रिवर आपको देखने को मिलेगा अपने kishtawar district में, ये गाइज आप बात याद रखेंगे। ये देखिए चनाब रिवर। तो उसके बाद अगर गाइज बात करें हम तो नेक्स्ट महाभारता के टाइम पे kishtawar district का क्या नाम था गाइज, ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो ये आप याद रखेंगे कि उस टाइम पे इसको लोहित मंडल के नाम से जाना जाता था गाइज। तो कुछ हिस्टोरियन इसको कश्यप वास के नाम से भी जानते हैं गाइज, तो ये भी आप याद रखेंगे कि कश्यप वास के नाम से भी इसको कुछ हिस्टोरियंस जानते हैं गाइज, ये भी आप याद रखेंगे। उसके बाद गाइज 1821 तक ये इंडिपेंडेंट कैपिटल रही। उसके बाद यहाँ पे कौन सी रेंज है गाइज, ये क्वेश्चन आपको बन सकता है कि kishtawar में आपको कौन सी रेंज, तो ग्रेट हिमालयन रेंज आपको देखने को मिलेगी kishtawar में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज यहाँ पे। और उसके बाद अगर गाइज हम बात करें तो kishtawar district जो है वो नॉर्थ में आपको कश्मीर देखने को मिलेगा, ज़ंस्कर देखने को मिलेगा, साउथ में डोडा देखने को मिलेगा, ईस्ट में हिमाचल प्रदेश देखने को मिलेगा और वेस्ट में अनंतनाग और रामबन डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलेगा। नेक्स्ट गाइज आपको दचान, मरवा, बड़वान, पाडर, चतरू, ये कुछ आपको वैलीज और टूरिस्ट स्पॉट देखने को मिलेंगे यहाँ पे, काफ़ी इंपॉर्टेंट। और kishtawar को land of saffron, land of sapphire और लैंड ऑफ श्राइन्स भी बोला जाता है, ये याद रखेंगे। और महाराजा गुलाब सिंह ने गाइज, डोगरा रूलर जो थे, उन्होंने kishtawar को अनेक्स किया था 1821 एडी में गाइज। तो ये क्वेश्चन jkssb पूछ भी चुका है, मैंने आपको बता दिया है। और kishtawar जो है ये कार्व हुआ है डोडा डिस्ट्रिक्ट से और 2007 में इसने अपना काम एज ए डिस्ट्रिक्ट शुरू, एज ए डिस्ट्रिक्ट ये 2007 से काम कर रहा है गाइस kishtawar district. उसके बाद कश्मीर टाउन, kishtawar टाउन की अगर बात करें तो ये 211.5 किलोमीटर की दूरी पर है हमारे जम्मू डिस्ट्रिक्ट से। और kishtawar का एक और नाम है गाइस, लैंड ऑफ किशत ऋषि भी इसको बोलते हैं, ये भी आप याद रखेंगे। सफायर और सैफरान तो आपको पता होगा, लेकिन लैंड ऑफ किशत ऋषि भी बोलते हैं, ये कम लोगों को पता होगा गाइस, ये भी आप याद रखेंगे इसके बारे में। और एक लार्ज ग्राउंड जो कि चौगान के नाम से जाना जाता है वो इसके हार्ट में है, मतलब बीचों बीच kishtawar के आपको चौगान ग्राउंड देखने को मिलेगा। नेक्स्ट गाइज आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि ये नेशनल हाईवे, ये हमारे एन एच टू फोर्टी फोर आपको देखने को मिलेगा kishtawar district में, ये आप याद रखेंगे। Next guys tourist places shrine of Shah Asrat देखने को मिलेगी यहाँ पे। Next guys Kishtwar high altitude national park आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें गाइज तो मचेल माता का मंदिर जो श्राइन है चंडी माता की, वो आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे। नेक्स्ट चौगान ग्राउंड जो कि बहुत ही खूबसूरत ग्राउंड है, ये आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हमारा सिंथन टॉप, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट मुगल मैदान गाइस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि मुगल मैदान कहाँ पे है, वो kishtawar में है। JKSSB सीधा सीधा क्वेश्चन उठा के आपको डाल सकती है। नेक्स्ट है हमारी वरवान वैली गाइस, बहुत खूबसूरत वरवान वैली भी यहाँ पे ही देखने को मिलेगी। और फेमस पर्सनैलिटी हमारे kishtawar district के दरवेश मोहम्मद इश, इश, इशाक साहिब गाइस, इसके बारे में आप ना भूलें, दरवेश मोहम्मद इशाक साहिब ये फेमस पर्सनैलिटी है kishtawar के गाइस, ये आप याद रखेंगे। और उसके बाद क्यूजन की बात करें तो स्टेपल फूड kishtawar का राइस है। और नेक्स्ट डैम्स की बात करें तो दुलहस्ती जिसकी कैपेसिटी 390 मेगावाट है, ये आपको देखने को मिलेगा चनाब रिवर पे। और पक्कल डुल जो कि मरुसुदर रिवर पे बन रहा है, ये भी आप याद रखेंगे। और रिवर्स की अगर बात करें तो चनाब रिवर है और मरुसुदर रिवर उसकी ट्रिब्यूटरी है जो कि बिगेस्ट राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है और जो कि चनाब रिवर को बंदरकूट विलेज पे जाके ज्वाइन करती है। तो इसी के साथ गाइज आपका kishtawar district खत्म होता है। अगर आई होप आपको ये लेक्चर काफ़ी अच्छा लगा होगा, आपको पसंद आया होगा kishtawar district. तो अगर आपको अच्छे लगे हैं गाइज मेरे एफर्ट्स तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। Thank you guys.